यूक्रेन का खेरशान शहर पिछले साल रूसी हमले के बाद से ऐसा शहर बन गया है जहां हर घंटे बंबारी या गोली बारी होती है इस शहर में रूसी सेना ने सबसे ज़्यादा आतंक मचाया आम नागरिकों की जान लेने के अलावा वहां उच अधिकारियों को भी नहीं छोड़ा जा रहा है इन सब के बावजूद वहां की एक महिला मेयर है जो रूसी सेनिकों के लिए चुनौती बनी हुई है इस महिला मेयर का नाम है हलिना लुहोवा हलिना पर रूस अब तक 6 बार हमला कर चुका है जिसमें वो बाल-बाल बची है इन सब के बाद भी वो पूरी निडर्ता से शहर को चलाने की कोशिश कर रही है हलिना अपने काम के बारे में बताती है दफनाना, साफ करना, सब कुछ ठीक करना और लोगों को खिलाना इतनी चुनावतियों के बावजूद हलिना शहर को बुनियादी तरीकों से चालो रखने की कोशिश कर रही है वो लोगों के लिए पानी, खाना, मेडिसिन, इंटरनेट, पेंशन, बस, जेनरेटर जैसी बेसिक चीजे मुहया करा रही है उन्होंने हाल ही में कीव जाकर स्लो वोजन से अपने शहर के लिए 20 बसे मांगी वो रात में सिर्फ 40 मिनट की नीन ले पाती है हलिना कहती हैं वो इतनी ठक जाती हैं कि उन्हें नसों में सीधे इंजेक्शन लेना पड़ता है ताकि वो अच्छा फिल कर सके हलिना और उनका प्रशाशन जल्द से जल्द बम शेल्टर बनाने की कोशिश में लगे है Bureau Report 80 of Hindi News